हम बात करेंगे एडोप्टेशन ऑफ किडनी की। अच्छा, एडोप्टेशन ऑफ किडनी में ना मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा टू टाइप्स के nephron होते हैं। इसमें जो है वो एडोप्टेशन ऑफ किडनी में हम सबसे पहले बात कर लेंगे टाइप्स ऑफ nephron की। There are two types of of nephron, यानी जो हमारी किडनी होती है, हमारी किडनी में या जो एनिमल्स की किडनी होती है उसमें दो तरह के nephron होते हैं और उनकी डिफरेंट एडोप्टेशन होती है। एक nephron वो होते हैं जिसको हम कहते हैं बेसिकली जो है वो cortical nephron. एक nephron वो होते हैं जिनको हम कहते हैं cortical nephron. स्क्रीन फिर शो नहीं हो रही है माहीन? आपको स्क्रीन मेरी शो नहीं हो रही? बाकी स्टूडेंट को हो रही है? लुज, लुजाना जो मेहमान है उनको तो शो हो रही है। यस सर, बाकी को तो शो हो रही है। माहीन आपको क्यों नहीं हो रही शो? चलो अब हो रही है तो। टाइप्स ऑफ न्यूरॉन, तो पहला जो न्यूरॉन की टाइप है उसको हम कहते हैं cortical nephron. एक होता है cortical nephron और एक nephron की टाइप है जिसको हम कहते हैं juxtamedullary nephron. इसको हम क्या कहते हैं? जक्स्टा juxtamedullary nephron. Nephron मतलब हमारी किडनी में आ, ये दो तरह के nephron होते हैं। अगर बात करें तो 85 परसेंट हमारी किडनी में cortical nephron होते हैं और 15 परसेंट जो हैं वो juxtamedullary nephron होते हैं। इन दोनों nephron की अलहदा अलहदा एडोप्टेशन है। इसके पहले मैं इसका थोड़ा फर्क बता दूं आपको, cortical nephron और juxtamedullary nephron का फर्क बताऊं, फिर मैं जो है वो बात करता हूं इनके एडोप्टेशन पर। अब देखो मैं यहाँ पर एक किडनी ड्रा कर रहा हूँ, ये ऐसे करके मैंने ये तिरछा करके किडनी को ड्रा किया। आपको पता है ये किडनी का ऊपर वाला एरिया कॉर्टेक्स है और नीचे वाला एरिया क्या है, मेडुला है। चलो मैं एक nephron ड्रा करता हूं यहाँ पर रेड कलर से, ये nephron. अब ये जो nephron मैंने ड्रा किया है इसको मैं कह रहा हूं cortical nephron, और यहाँ पर एक मैं दूसरा nephron ड्रा कर रहा हूं, इसको मैं कह रहा हूं कौन सा nephron, इसको मैं कह रहा हूं juxtamedullary nephron. अभी फर्क नजर आ गया होगा आपको इन दोनों nephron के अंदर जो है वो क्या फर्क यहाँ पर है। एक nephron को मैं कह रहा हूँ cortical nephron और दूसरा nephron जो है वो उसको हमें कह रहा हूँ juxtamedullary nephron. तो पहला फर्क जो आपको यहाँ पर नजर आया है, तो cortical अगर आप nephron में देखो तो cortical nephron जो है has short loop of Henle. Cortical nephron has short loop of Henle. यानी आप यहाँ पर देखें cortical nephron की जो लूप ऑफ हेनले है वो शॉर्ट है और जो juxtamedullary nephron है इसकी लूप ऑफ हेनले जो है वो क्या है, वो लॉन्गर है। और juxtamedullary nephron की अगर हम बात करें तो हम इसको लिखेंगे कि has longer loop of Henle. आप यहाँ पर देखें इसका लूप ऑफ हेनले क्या है, लॉन्गर है, देखें, और इसका लूप ऑफ हेनले जो है वो क्या है, शॉर्टर है। पहला फर्क तो ये हो गया। अगर आप दूसरे फर्क की बात करें तो इसका जो लूप ऑफ हेनले है slightly extend into medulla. Loop of Henle has slight extension in medulla. यहां पर आप देखें ये जो juxtamedullary nephron है, ये जो इसका इसका न, इसका लूप ऑफ हेनले थोड़ा सा मेडुला के अंदर है, ये देखें ना थोड़ा सा नीचे मेडुला में जा रहा है, ये मेडुला का एरिया है ना, थोड़ा सा मेडुला में जा रहा है। जबकि अगर आप juxtamedullary nephron को देखें तो वो क्या है, ये डीप इनटू द मेडुला, जबकि ये जो है वो extending deep into the medulla, जबकि juxtamedullary nephron का जो लूप ऑफ हेनले वो डीप कहाँ गया है, डीप मेडुला के अंदर तक जो है वो गया हुआ है। इसके अलावा अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा जो वाटर एब्जॉर्ब होता है, सबसे ज्यादा जो वाटर एब्जॉर्ब होता है वो लूप ऑफ हेनले से होता है, सही है ना। अब जितना ज्यादा लूप ऑफ हेनले लॉन्ग होगा वाटर की एब्जॉर्प्शन उतनी ही ज्यादा होगी, और जितना लूप ऑफ हेनले शॉर्ट होगा तो वाटर की एब्जॉर्प्शन क्या होगी, उतनी ही कम होगी। तो cortical nephron जो है वो कैसा urine प्रोड्यूस करता है, प्रोड्यूस डाइल्यूट urine, क्योंकि वाटर की एब्जॉर्प्शन जो है वो इतनी ज्यादा नहीं होगी। अब देखें ना लूप ऑफ हेनले स्मॉल शॉर्ट है तो वाटर एब्जॉर्ब इतना नहीं होगा। जबकि juxtamedullary nephron से क्या होगा, इट प्रोड्यूस कंसंट्रेटेड urine. जबकि juxtamedullary nephron जो है वो क्या प्रोड्यूस करेगा, वो जो है वो कंसंट्रेटेड जो है वो urine प्रोड्यूस करेगा। तो ये कुछ डिफरेंस थे किसमें, juxtamedullary nephron में और cortical nephron में। ये क्या थे कुछ ये।